हेलो स्टूडेंट, गुट पॉर्निंग तो आल अप्यू, बीटा जीड़ा अपना ASP.NET नेक्स्ट लेक्चर हो तो अड़ा है गा वर्किंग विद ग्रीड विव कुंत्रोल इवेंट्स हों दियानी उधिनाल अपका काम किमें कर दिया, इवेंट्स मिनिंग की एक्षन परफ मतलब जादा कम एदिनाली कर दिया अपका, the more you release, how powerful it can be while presenting a data, data इन शो करन दे विचे, आपकानों मतलब केमें पावर खुला है, तो it includes a rich set of events, मतलब बहुत सरी आइवेंट्स लू कंटें कर दिया है, that you can handle to customize the control behavior, control the behavior नो handle करन दे लिया, आपकानी च्वाइस ते पोड़िया and appearance, ते उन शो कर दिया, these events can be divided into three groups, ते न ग्रूप दे विचे डिवाइड उन दे ने बिटा, first the grid view control spot, the following set of events that are raised when the control display is through, जीदे विच मतलब के एहे display करवान दे रो नो controlling दे दा, ठीक है, raised मतलब उन दा मतलब किसे वी चीजनों शो करना, prevent करना, अगे अगे अपने को ले data, आपजी में दे प्रोपेटीज देखो, जीदे डाटा बाइंडिग, डाटी नो बाइंड करके रखना बाइंडिके, raised immediately before the grid view is bound to its data source, मतलब के अपने को ले पहले उनों चला लेंदिया, immediately उस को मांड नों चला लेंदिया, वी grid view उनों बाउंड ना कर ले data source, मतलब आप दे आपको लेंदिया, ता data bound की हुं दिया, raised immediately after grid view is bound its data source, ए ओधो मतलब आपने आप दे विचे चला ले पन दिया, चला हो जन दिया, जा अकर हो जन दिया, जोदो आपके कारदा grid view मतलब के bound करन तो बाद, ठीके row created, row created, row created which की हुने raised when each row in the grid view is created, ए ओधो मतलब आपने आपने आपके जड़ी row ग्रेड विचे bound हो जन दिया, बंदी जन दिया, इस्तो बाद सेकेंड, the grid view control includes the following set of event that are raised when you are editing, ए बिटा तेन तरहने दे दे सी ना सोनू, पहली आपका पड़ली, ठीके जी होना आपका पड़ांगे, भी जोदो आपके दी विचे एडिटिंग करते है, changes कर row command, can they raised when an event is raised by control contained in the grid view, मतलब के grid view दी विचे जदो control दो contain कर दिया, ओधो, ठीके row अपडेटिंग, row अपडेट कर दिया, grid view अपडेट कर दिया, record अपडेट करन तो पहल नहीं, immediately show कर दिया, row updated, ठीके, ए ओधो हो जन दा, जदो row अपडेट हो जन दिया, देखो, ए अपडे अपडेट कर दिया, जदो अपडेट रोकॉर्ड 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 तर फो दित्वी कोंट्रोल स्पोर्ट वालेवेड इलेट तो शॉर्टिंग एंद पेसिंग गरें पेसिंग बंद थे। जा सब्सेंग एंद पेडिय मतल्ति पेजी पेज तो कि नया में पेज ने पना थे आएग्द कर से बीच थे चंज इंदेग करते हैं प्रोग्राम देख देख दिया है जोड़ों प्रोग्राम देख दिया है सब्सक्राइब प्रोटेक्टेड वाइड ग्रेड व्यू लगा रहे हैं प्रोव कमांड दे रहे हैं अब्जेक्ट सेंडर ग्रेड व्यू कमांड इवेंट वगएर आपका जो भी मतलब एक्षिन परफॉर्म करने हैं सब्सक्राइब पहला जीडिए इंट इंड एक्सा तो रहा इंटीजर टाइप मतलब 32-bit पार्श सट्रेंग जो आपने विच पास कारे हैं जेकर जेडिए अपने को ले डिड वी कमांड नेम इसीकल टू स्लेक्ट ता ता ठीका ग्रेड व्यू वन डॉट स्लेक्ट इंड एक इस तो बाद आप जीड पार्श सोर्स अग्रेड दिलीट कर देयां तीक है मतलब जेता अपना स्लेक्ट काना स्लेक्ट आप जो अधर इस की हो जाने कि वह डिलीट हो लेंगे डिलीट इस ता इसलेक्ट अपने पासे तक है था कुन्ट्रोल इवेंट ऑफ दा ग्रेड इस तो बाद आप जीड पैरामीटर नेम रोलंबर आप डिलीट कारना था डिलीट दी घुमाड आप बंद करती इस तो बाद पहुंड की करना इंटी सरवड दी उपर पहला पर रोलंबर पर आंगे फेर आपा बच्चे रागी पर आंगे बाउंड फील्ट अपने कित्थ तक यूज होने हैं ट्रियू सैटिंग किती है इस तरह मतलब के बाउंड फील्ड दी विच जागे स्टूडेंट नेम लगता जो स्टूडेंट नेम है वह सित्रहीं आपकोर्स ले रहे हैं कोर्स लें तो बाद उती डाटा फील्ड भी आपास पार ना सारा थीक है इस इकल स्लेक्ट एकल सैट किता है कमांड नेम दीविट थिक है आइटम जेड अपने को लिश राइल आण बैक कलर अपने शो हो जी एटम बटन की करता पा इस तरह है अपस बटन फील्ड बटन टाइप है थिक है कमांड नेम जे डिलिट पहला अब मतलब सारा का दी उसकता हो आपगा डूस करता थे यस फॉना ब्रेक क्लोज को ठीखिसारा क्लोस करें फॉल्म लतीं कारेंगक यहुसारी person बिभी का परमा इसारे कोर्स नहीं ता बीसी ए त्योंने लगी हुए मतलों सारे पास ने एक कोड़े कोड़े बटन बढ़ने पर बाण के अपने कोड़े डिलीट दा जे ता तुसे नुझ स्लेक्ट तेकले करोंगे ता श्लेक्त वाला भ्या पास लेक्ट कार लांगे विजिय है ऑपने पर बीसी ए प्रिश करन तो पहला जूझ करते अप तब दिलीट ओ जुगा ठीके बात जुझ करना ता पस लेक्ट करांगे अधर ज्लेक्ट जगा पर जूझ अगर इस तरह पर दुझ कर सकने अगे चेंग एक संब्सादिंग ृडवियो कॉंटे बदा जा सकता है, server-side data, जड़ा binding technique है, introduced in ASP.net 1.x, revaluations, the way developer will edit the page, page नो मतलब के बदा, मतलब क्रीट कर दिया, server-side कर दिया, that access data, data नो access कर दिया, with the introduction of the data-bound control, data-bound control दिना लिंट्रोड़क्शन देखिए, ASP.net 2.0, you know, have a whole range of features of your disposal, so all the features are available that you can use, which means filtering delay, shorting delay, pacing delay, editing delay, deleting delay. gridview is one of the important data-bound control that automatically handles these, as long as the bound data source control supports these app capabilities, जे एन उन वो स्पोर्ट करता है, in addition to grid view is out of the box feature, जे हो तो बार हा, you also have the option of extending the disability and capability by imprinting the various events of the grid view control, जे एन वे एन जो वी परफॉर्मेस जे एक्षने के परफॉर्म करता है, जे एन वो दो अन देली, आप अपक्स्टेंडिंग जे एन वी चेह हुं दिया, जे एन आप जे एन नहीं यूज कर सकते है, you can support rich data bound scanner, when the out of the box जो बार दी साइड यूज करते है, capability, far short of your requirements, अपने requirements तो एक्षर्मेंट्स एक्षर्मेंट्स एक्षर्मेस जे एन यूज कर सकते है, जे लिए फिल्द दो दितिया, बेस क्लासे, एक ता data control field, एक बटन फिल्द बेसा, जे फिल्द देल्द घ्यां जोगी होगी, जहां करनगी हो कमार्ण, जए डाता कंट्रोव हो ऒन्रोल होगी, सारे लिए, जिए लिए लिए हगी लियूद इहां किति ती furry च journalist oh kita grassi जाली है, एक इपने को तो बाता को डिब्ता हूँ हो यठीर्द दितल्द प्रिंट जए उ विचे इनेबल अस्टो एड शॉर्टिंग पेजिंग अड अडिटिंग फीचर विधा अटर राइटिंग अनि बिना कोड लिखी यदि विच देखो अपन कोड डाटा ग्रेट देविच कोड एड करना पैंधा ग्रेट विच अपन कोड एड करना जरूर था जिडि नहीं है ग्रीड विच विच अपन कोडिंग अपन जरूरत पैंधिए यदि विच किउन आटोपेटिक लिख विच विच अपन कोडिंग अपन जरूरत पहन दिया है एडेविच क्यों आटोपेटिक लिए पेजिग सपोड कर दा अलाव कस्टब पीजिग प्रोप shaken देविच कास्टम धेजिग आपने प्रोपरेशल पीजिग किच अपने स्प्रोपरेशंग अपना ओसिंग प्रोर्परेशंग किता हैं यदिप अस्टन स्पिंग विच्प बागी जे कुछ नापता लगया दोबारा पुछली हुँ Okay, बेटा, thank you so much.